तो आपको पता है इंडिया गंदर Realme X3 और Realme X3 SuperZoom दोनों स्मार्टफोन अपके ऑफिशल हो चुके हैं तो आज के दो हम देखने वाले हैं आपको फोन से के अंदर क्या प्रोसेसर, कैमरा, बैटरी और फीचर्स देखने को मिलते हैं तो आपको याद दिला दो अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करने के बैल आकन यास से तबा देना तो आज आता है अपने मुद्धे पर बात करते हैं अपने फीचर्स को लेकर ही तो सबसब्स देख लेते हैं क्या जूस देखने को मिलता है फोन्स के अंदर यानि क्या बैटरी है तो यहाँ पर आपको बता दूँ फोन्स के नक को देखने को मिलता है 4.002-ms की बैटरी जिसको आप चार्ज करपाऊगे 30W की फार्श चार्जिंग के साथ यानि बैटरी डिपार्टमेंट के मामने में रियल्मी के पुराने फोन्स के तरह है देखने को मिला है यहाँ पर भी इसके लिए आपर बात कर जाए डिस्प्ले की, तो phone screen आप पर देखने को मिलती है 120 B-Suts के डिस्प्ले, 120 B-Suts के refresh rate है, smooth display देखने को मिलती है POCO X2 की तरह ही, तते आपको panel देखने को मिल था IPS LCD, Gorilla Glass 5 के protection के साथ, और बाकी Realme 6 Pro के तरह आप आपको dual punch wall camera सो देखने को मिलते ही है, साथे अपर बात कर जाए camera department के तो आपको पता ही है, इस बार आपके Realme X3 series camera centric series है, याणी camera phone आपको देखने को मिले है, super 9 mode हो गया, astro photography हो गई, और बाकी बाकी को कई सारे features देखने को मिलते हैं, और 60x detail zoom आपको support करता है, जबके अपर बात कर जाए normal Realme X3 की, तो उसमें आपको बताया गया है, कि आपको Realme 6 Pro के तरह 2x optical zoom ही देखने को मिलेगा, और यह आपको पहला difference देखने को मिलता है Realme X3, और Realme X3 super zoom के बीच में, वैसे आपको बाकी camera's बताया है, सेम ही है, 64 megapixel का primary sensor, 8 megapixel का ultra wide, 2 megapixel का macro sensor, और लाशले आपने बात कर जाए main department के ने hardware के processor की, तो आपको processor देखने को मिला है, यूरोप के Realme X3 super zoom वाला ही, यारी snapdragon 8.5+, जो कि आपको इसले साल का flagship processor है, काफी powerful देखने को मिलता है, इस तरी से Redmi Note 9 Pro, और Redmi Note 9 Pro Max है, सारे features आपको similar देखने को मिलते हैं, बस थोड़ा बहुँद दिफरेंस है, तो most parallel को उसी तरी के से Realme X3, और X3 super zoom रहने वाले हैं, सारे features आपको similar हैं, बस आपको camera's के अंदर difference, और शाद आपको processor के अंदर difference देखने को मिलेगा, जिसके लिए खर ज़्यादा वेट करना नहीं है, अक आप 25 जून को इंदर लाँच होने वाले स्मार्टफोन्स, वैसे pricing 19-20 Realme X3 की, और में भी 24-25 के आसपास Realme X3 super zoom की देखने को मिलेगी, इसे आप अब भी comment करकर बताओ, कितनी pricing आप expect करकर बैठे हो, और अधि बाकी updates के लिए आसप बैल आके अंद बादेना स्ब्स्राइब करने के बाद, इसकल रिक्वेस्ट एक चोटी से like जूर कुड़ देना असब ना भूले आपके like, और शेयर केने से महनस वादेते वीडियो बनाने की, इसकल बाकी वीडियों पर जाकर देखो, लाइक किर देना स्ट्राइब आदो, मेल तो नेक्स्ट वीडियो में तेलना है, स्टेए पिस्टेए ब्लेस्ट एंड बाई